नमस्कार, मैं हूँ सूरज प्रधान। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SurajPradhan4u में। आज हम एक्सेल में जानेंगे एडवांस फिल्टर के यूज के बारे में। एडवांस फिल्टर की मदद से हम किसी भी डाटा को एक सीट से दूसरे सीट पर बड़ी आसानी से फिल्टर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ मैंने एक लिस्ट तैयार कर लिया है जिसमें serial number, student name, class, roll number और एग्ज़ाम डेट की सूची बना दी गई है। अब हम इस लिस्ट में से स्टूडेंट्स नेम और एग्ज़ाम डेट को अलग सीट पर फिल्टर करेंगे। इसके लिए हम हेडर्स को सेलेक्ट कर लेंगे, कॉपी करेंगे और नेक्स्ट सीट पर पेस्ट कर देंगे। फिर हम यहाँ इसे एडजस्ट कर लेंगे। इसके बाद क्लास और रोल नंबर को रिमूव कर देंगे, क्योंकि हमें सिर्फ सीरियल नंबर, स्टूडेंट्स और एग्ज़ाम डेट को ही फिल्टर करना है। अब हम डेटा टैब में जाएंगे, एडवांस फिल्टर पर क्लिक करेंगे, यहाँ कॉपी टू अनदर लोकेशन पर टिक लगाएंगे और लिस्ट रेंज पर क्लिक करेंगे। फिर हम सीट नंबर वन पर जाएंगे, यहाँ लिस्ट को हम सेलेक्ट करेंगे। फिर हम क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पर क्राइटेरिया रेंज को सेलेक्ट करना है, तो हम फिर से सीट नंबर वन पर जाएंगे और हेडर्स को सेलेक्ट कर लेंगे। फिर से क्लिक करेंगे, कॉपी टू में जाएंगे और सीट नंबर टू का हेडर्स को सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पे हमें डेटा फिल्टर करना है। यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे सीट नंबर टू पे। अब इसे हम ओके बटन दबा देंगे। हम देखेंगे यहाँ पर सीरियल नंबर और स्टूडेंट्स नेम और एग्ज़ाम डेट फिल्टर हो चुका है। एक सीट से दूसरे सीट पर आसानी से हम लोगों ने डेटा को एडवांस फिल्टर की सहायता से फिल्टर कर लिया है। इस तरह आप किसी और लिस्ट को, सूची को बड़े आराम से एडवांस फिल्टर की मदद से डाटा को फिल्टर कर सकते हैं।